Hello, very good evening दोस्तों, मेरा नाम आमिर है और wifistudy 2.0 पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, जो कि Unacademy का ही एक पार्ट है। चलिए दोस्तों, जल्दी से जल्दी मेरे साथ में जुड़ जाइए, अपने सभी दोस्तों तक इस सेशन को शेयर कीजिए और आज स्टार्ट करने वाले हैं एक इंपॉर्टेंट हमारा सेशन, ठीक है। तो जल्दी से जल्दी मेरे साथ में आ जाइए दोस्तों। Very good evening all of you. बिल्कुल बिल्कुल सभी लोग आ जाइए। वेरी गुड इवनिंग, बिल्कुल आप सभी का यहां पर दीक्षा, टारगेट, मनीषा, अभय, अभिनव, अंकिता, दीपिका, अमरेश, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत यहां पर। चलिए जल्दी से जल्दी अपने इस सेशन को सभी दोस्तों तक जल्दी से जल्दी पहुंचा दीजिए, जल्दी से जल्दी सभी जगह पर शेयर कर दीजिए ताकि हम अपने सेशन को आगे बढ़ा सकें। चलिए दोस्तों जल्दी से जल्दी अपने सेशन को शेयर कर दीजिए, फटाफट सभी तक पहुंचा दीजिए, फटाफट आ जाइए सभी लोग। Very good evening all of you. Session को जल्दी से जल्दी शेयर कर दीजिए। Very good evening Janvi, happy Diwali all of you. Rupa Ram ji बहुत बहुत स्वागत है आपका यहां पर। Sachin very good evening. बिल्कुल सभी लोग आ जाइए, मेरे साथ में जुड़ जाइए। मैं आप सभी को एक <clears throat> छोटी सी जनरल इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं कि एक नया कोर्स बायोलॉजी का स्टार्ट हुआ है, 17 नवंबर से स्टार्ट हो चुका है, यानी कल से स्टार्ट हो चुका है। दो क्लासेस वहां पर हो चुकी हैं बायोलॉजी की। आप सभी मेरे साथ में जुड़ सकते हैं मेरे रेफरल कोड के जरिए, और मेरा रेफरल कोड है AMIRYT। तो अगर आप में से कोई भी सब्सक्रिप्शन के थ्रू जुड़ना चाहता है <clears throat> तो जल्दी से जल्दी आप मेरे साथ में जुड़ सकते हैं, और मेरा कोड है AMIRYT। <clears throat> आप इसको किस तरह से अप्लाई करेंगे, क्या प्रोसेस होगा, बिल्कुल मैं आप सभी के सामने इस प्रोसेस को दोहराना चाहता हूं। Unacademy लर्निंग ऐप को आप डाउनलोड करेंगे, इसके बाद इसको आप इंस्टॉल करेंगे। <clears throat> Install करने के बाद में आप इसमें से अपना एक गोल सेलेक्ट करेंगे। हाँ जी, गोल सेलेक्ट करने के बाद आपने गेट सब्सक्रिप्शन पर जाएंगे। आप मेरा नाम सर्च कर सकते हैं, double A M I R Aamir K H A N, Amir Khan search कीजिए। यहां पर एक फॉलो बटन आएगा, आप उसको फॉलो कीजिए और यहां से आप मुझे मैसेज कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है।
<clears throat> यहां से आप कोई भी एक स्लाइड पे देखेंगे आपको एक अमाउंट यहां पर दिखाई देगा। जैसे ही आप मेरा कोड अप्लाई करेंगे ये अमाउंट आपका टेन परसेंट इंस्टेंट डिस्काउंट में चेंज हो जाएगा। <coughs> जैसे अगर आप कोई पांच हजार का, छह हजार का कोर्स लेंगे तो आपके कोड अप्लाई करने के बाद ये चौवन सौ रुपए का पड़ेगा। आपके जो क्रेडिट्स हैं यहां से आपके क्रेडिट को रिडीम करने के बाद में आप debit card, credit card, EMI, UPI, wallet या नेट बैंकिंग किसी के थ्रू भी आप इसको अपने रोजमर्रा में ला सकते हैं, ठीक है। <coughs> बिल्कुल, और यहां से आप कोई भी एक कोड अप्लाई कर सकते हैं। अब देखिए अगर यहां पर देखें तो जैसे ही आपने यहां पर इसको रिडीम किया बावन सौ छप्पन रुपए आपके बन गए, यानी टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट आप लोगों को वहां पर हो गया। यहां पर एक एग्जांपल मैंने आपको दिया है डेबिट और क्रेडिट कार्ड के जरिए। आप कार्ड नंबर डालिए, वैलिडिटी डालिए, सीवीवी नंबर डालिए और आ जाइए प्लस कोर्स पर। तो ये एक छोटा सा एग्जाम्पल आपको <coughs> मैंने दिया है यहां पर, ठीक है। तो चलिए आज के क्वेश्चन प्रीवियस ईयर्स के बायोलॉजी क्वेश्चंस हैं फॉर ऑल एग्जामिनेशन। तो चलिए सभी लोग मेरे साथ में जुड़ जाइए और शुरुआत करते हैं आज की। <clears throat> वैभव मिश्रा, बहुत बहुत स्वागत आपका यहाँ पे। पहला क्वेश्चन आपके सामने, निम्न में से कौन सा उपापचयी अपशिष्ट के उत्सर्जन के लिए एटीपी आवश्यक नहीं होती? Which of following ATP is not necessary for the emission of metabolic waste? Uric acid, urea, guanine या अमोनिया। आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए? सोचिए, समझिए और आंसर दीजिए। जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए। <clears throat> बिल्कुल आज बायोलॉजी की क्लास होगी। <clears throat> वेरी गुड टारगेट। बिल्कुल आप लोगों के मैं आंसर्स को मैं यहां पर पढ़ रहा हूं डेफिनेटली। जल्दी जल्दी आंसर दे दीजिए, आपके हिसाब से क्या होना चाहिए आंसर, जल्दी बताइए। बिल्कुल सही जवाब और आंसर होगा यूरिक एसिड। यूरिक एसिड के अपशिष्ट में किसी प्रकार की एटीपी की जरूरत नहीं पड़ती, इसको बनाने में किसी तरह की ऊर्जा का खात्मा नहीं होता। हेलो लक्षु, <clears throat> नमस्ते, क्या हालचाल है आपके? चलिए जी, बिल्कुल यहां पर अगर देखा जाए तो एटीपी आवश्यक नहीं है यूरिक एसिड के निर्माण के लिए।
<clears throat> अगर आपको एटीपी के बारे में नहीं पता वैभव, तो आपको मैं बता देता हूं कि एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट एटीपी होता है और आपकी बॉडी के अंदर जो एनर्जी जमा होती है वो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट के रूप में होती है। ठीक है दोस्त, <clears throat> अगले क्वेश्चन को चलते हैं। शरीर में प्लेटलेट्स के उत्पादन का नियंत्रण आपके हिसाब से किसके द्वारा किया जाता है? एरिथ्रोप्रोटीन के द्वारा किया जाता है, थ्रोम्बो प्रोटीन के द्वारा किया जाता है, प्लाज्मा के द्वारा किया जाता है या हिपेरिन के द्वारा किया जाता है? जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए। ये थ्रोम्बोप्रोटीन है। जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होगा। एजुकेशन टेक्निक, बहुत बहुत आपका धन्यवाद। Thank you so much Amresh, please share the session. Very good all of you. चलिए दोस्तों, बिल्कुल यहां पर जवाब आपके द्वारा सही है और आंसर है थ्रोम्बोप्रोटीन के जरिए। <clears throat> इसीलिए हम लोग अगर हम बात करें प्लेटलेट्स के बारे में तो प्लेटलेट्स को थ्रोम्बोसाइट्स के नाम से जाना जाता है। किसके नाम से जाना जाता है? थ्रोम्बोसाइट्स के नाम से जाना जाता है, क्योंकि इनके अंदर कौन सी प्रोटीन होती है? थ्रोम्बिन प्रोटीन पाई जाती है। एग्जैक्टली, बिल्कुल सही जवाब आपके द्वारा आंसर होगा थ्रोम्बोप्रोटीन। Very good. Fibrinogen का संश्लेषण किसमें किया जाता है? Fibrinogen is synthesis in liver, kidney, fibrocyte या ब्लड। आपके हिसाब से आंसर क्या होगा? सोच समझकर आप आंसर बता दीजिए, जल्दी से अपना आंसर दीजिए। वेरी गुड संचिता, जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए दोस्तों। आप फाइब्रिनोजन के बारे में जानते होंगे, फाइब्रिनोजन को प्रोथ्रोम्बिन प्रोटीन के नाम से भी जाना जाता है। कौन सा प्रोटीन है? प्रोथ्रोम्बिन प्रोटीन के नाम से जाना जाता है। प्रोथ्रोम्बिन प्रोटीन के नाम से भी जाना जाता है। आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए, जल्दी बताइए। <coughs> बिल्कुल बिल्कुल आंसर देते रहिए।
बिल्कुल मैं आप सभी के आंसर्स को पढ़ रहा हूं। आ, नहीं दोस्तों, अगर हम यहां पर देखें तो आंसर होगा लीवर। एग्जैक्टली जो आपका फाइब्रिनोजन है या आपका जो प्रोथ्रोम्बिन प्रोटीन है, एक्चुअल में उसका जो सिंथेसिस है वो लीवर में किया जाता है। ठीक है, यकृत हिपेरिन का और आपके प्रोथ्रोम्बिन प्रोटीन दोनों का ही एक्चुअल में संश्लेषण करता है। आगे बात समझ में? तो आंसर होगा यहां पर लीवर। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगर कोई आपसे पूछे कि एटीपी क्या होता है तो आपके हिसाब से एटीपी का जवाब क्या होना चाहिए? ऑक्सीकरण में सहायक एंजाइम एक एटीपी होता है, एक हार्मोन होता है एटीपी, एक उच्च ऊर्जा वाले फॉस्फेट बंध का अणु होता है एटीपी, या एक प्रोटीन होता है एटीपी। आपके हिसाब से एक एटीपी की फुल फॉर्म क्या होनी चाहिए? सोच समझ कर जरा आंसर बता दीजिए। <coughs> बिल्कुल जानवी गौतम, लीवर एक ऐसा ऑर्गन है जिसमें प्रोथ्रोम्बिन प्रोटीन और एंटी प्रोथ्रोम्बिन प्रोटीन दोनों ही प्रकार के प्रोटीन्स का संश्लेषण किया जाता है। ठीक है, यही ऑर्गन है जो ये काम करता है। <clears throat> जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए। <coughs> Very good all of you, आप सभी के आंसर्स को मैं पढ़ रहा हूं। <clears throat> बिल्कुल सही आंसर, और आंसर होगा उच्च ऊर्जा वाले फॉस्फेट बंध अणु, क्योंकि एटीपी का पूरा नाम क्या है दोस्तों? इसका पूरा नाम है एडिनोसिन ट्राई फॉस्फेट। तो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट इसका पूरा नाम है, इसीलिए आंसर सी बिल्कुल सही होगा। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। स्तनधारियों में कार्बोहाइड्रेट किस तरह से संचित रहता है? How are carbohydrate store in mammals? कैसे होता है भाई? लीवर और स्प्लीन में ग्लाइकोजन के रूप में रहता है, मांसपेशी और लैक्टिक, मांसपेशियों में लैक्टिक एसिड के रूप में रहता है, लीवर और मांसपेशी में ग्लूकोज के रूप में रहता है, या लीवर और मांसपेशी में ग्लाइकोजन के रूप में रहता है। आपके हिसाब से हम सभी के अंदर कार्बोहाइड्रेट किस प्रकार से संचित रहता है, सोच समझकर आंसर बता दीजिए।
जल्दी बता दीजिए आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए।
करीब एक फ़ोन ला के दो करीम करा दोगे? ये चाहिए?
जल्दी बताइए।
भाभी आपका फ़ोन कहाँ है?
बिल्कुल सही आंसर है यहां पर, आंसर है लीवर और मांसपेशियों में ग्लाइकोजन के। बिल्कुल सही जवाब आप सभी के द्वारा। अगर हम बात करें मैमल्स के बारे में, अगर हम बात करें हम सब स्तनधारियों के बारे में, तो यहां पर कार्बोहाइड्रेट हमारे यकृत में और मांसपेशी में ग्लाइकोजन के रूप में संग्रहित रहता है। बिल्कुल सही जवाब आप सभी के द्वारा। अगला क्वेश्चन, चलिए आप बताइए जल्दी से कि शरीर में जो यूरिया बनती है वो किसके द्वारा बनती है? क्या वो नाइट्रोजन चक्र के द्वारा बनती है, क्रेब्स चक्र के द्वारा बनती है, ग्लाइकोलिसिस प्रोसेस से बनती है या ऑर्निथिन चक्र के द्वारा बनती है? जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए। जल्दी आंसर बताइए दोस्तों, आपके हिसाब से आंसर क्या होगा? जल्दी बताइए दोस्तों, आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए? <coughs> वेरी गुड इवनिंग मधु। चलिए जल्दी से जल्दी आंसर देकर बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होगा। जल्दी बताइए दोस्तों। बिल्कुल यहां पर अरे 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 ये ये थोड़ा सा बदलाव हो गया यहां पर। चलिए मैं यहां पर आंसर दे देता हूं। आंसर होगा ऑर्निथिन चक्र के द्वारा होगा। ठीक है, एक्चुअल में होता क्या है, हमारी बॉडी में यूरिया कैसे बनती है दोस्तों? जो अमोनिया होता है ना NH3, कार्बन डाइऑक्साइड उसके साथ में मिलती है और बनाती है NH2CONH2। ठीक है, इसको कार्ब एमाइड कहते हैं, कार्ब एमाइड कहते हैं इसको। ठीक है, और यही होता है क्या, यूरिया। और इस चक्र को कहते हैं दोस्तों ऑर्निथिन चक्र, साइकिल। ठीक है, तो ये होगा यहां पर सही आंसर। क्लियर? अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बताइए कि निम्नलिखित में से कौन है, कौन लार के एमाइलेज की क्रियाशीलता के लिए आवश्यक होता है आपके हिसाब से? Which of the following is necessary for the activation of salivary amylase? Chlorine, sodium, potassium या सल्फेट? आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए? सोच समझकर आंसर जरा बता दीजिए।
जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए। <coughs> बिल्कुल जल्दी बताइए आंसर आपके हिसाब से क्या होना चाहिए। क्या बात है यार, बहुत बढ़िया, very good, really very good यार, बहुत बढ़िया, रियली वेरी गुड, बिल्कुल एग्जैक्टली सही आंसर दिया आप सभी के द्वारा और आंसर होगा क्लोरीन। वेरी गुड। क्लोरीन जो होता है वो क्या होता है, आपकी लार में एमाइलेज की क्रियाशीलता के लिए जिम्मेदार होता है। बिल्कुल सही जवाब आप सभी के द्वारा, वेरी गुड यार, बहुत सही जवाब दिया आप सभी ने। अशोक वेरी गुड इवनिंग मेरे दोस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं आगे। मानव स्वास्थ्य के लिए जो ट्रांस वसा होती है वो सामान्यतः हानिकारक समझी जाती है, क्योंकि यह स्तर कम करता है किसका, एचडीएल का, एलडीएल का, ट्राइग्लिसराइड का या इंसुलिन का। आपके हिसाब से सही आंसर क्या होना चाहिए, सोच समझकर आंसर बताइए। Good night Ashok Meena ji. आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए, जरा सोचकर आंसर बताइए। आ, दोस्तों छोटी सी गुजारिश आप लोगों से, प्लीज आप सभी लाइक कर दीजिए सेशन को। बिल्कुल दोस्तों ये छोटी सी रिक्वेस्ट है आपसे, please like the session. Very good Manisha, very good evening Aarti Pandey. मेरी क्लास का टाइमिंग 9 से 10 होता है। Very good evening Arvind. चलिए मैं बताता हूं आंसर क्या होगा। आंसर होगा एचडीएल। देखिए मैं आपको बताता हूं, यहां दो तरह की फैट होती है, एक होती है high density, high density lipoprotein कहते हैं इसको, है ना। ये हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन जो होती है ना दोस्तों, ये होता है गुड कोलेस्ट्रॉल, ये हमारी बॉडी के लिए बहुत अच्छा होता है, ठीक है। तो जब आपकी बॉडी में ट्रांस वसा बहुत ज्यादा बढ़ने लग जाती है ना, तो ये क्या काम करती है, हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन यानी गुड कोलेस्ट्रॉल के लेवल को घटा देती है। और अगर गुड कोलेस्ट्रॉल का लेवल हमारी बॉडी के अंदर गुड घट गया तो हमको हार्ट अटैक आने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी। ठीक है दोस्तों, ये होगा इसका सही जवाब। चलिए अगले क्लास, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
निम्नलिखित रेडियो तत्वों में से किसका उपयोग मनुष्य के शरीर में रक्त प्रवाह की गति के मापन में किया जाता है? रेडियो फास्फोरस का, रेडियो आयोडीन का, रेडियो आयरन का या रेडियो सोडियम का? आपके हिसाब से आंसर क्या होगा, जल्दी बताइए। <clears throat> चलिए, बहुत अच्छी बात है अरविंद जी, बहुत बहुत स्वागत आपका यहां पे। Thank you Aslam Mohammad ji. कोई बात नहीं, यहां पर गलत हो हो जाने दो, एग्जाम में गलत नहीं होना चाहिए। जल्दी आंसर देकर बताइए आपके हिसाब से क्या जवाब सही होगा। अरविंद, कल भी क्लास हुई थी दोस्त। नहीं भाई, यहां पर जवाब किसी ने सही नहीं दिया, जवाब है रेडियो सोडियम। तो रेडियो सोडियम के द्वारा रक्त प्रवाह की गति का मापन किया जाता है, ठीक है। तो यहां पर जो आंसर होगा वो होगा रेडियो सोडियम, ठीक है। चलिए खैर कोई बात नहीं, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपके सामने दो लिस्ट दे रखी है और यहां पर आप क्या काम करेंगे, इनको एक दूसरे के साथ में मिलान करके देखेंगे कि कौन किसके साथ में सही बैठता है। <coughs> कार्बोहाइड्रेट उपापचय, वसीय अम्ल ऑक्सीकरण, कैरोटिन और इधर है आपका बीटा ऑक्सीकरण, इंसुलिन, प्रतिस्कंदी और बाल। ये हिंदी और इंग्लिश दोनों में है, आप बता दीजिए कि कौन सा सही होगा। बिल्कुल अशोक जी, लीजिए मैंने आपको जूम करके दिखा दिया है। राजेश खोड़ा जी, Unacademy पर आप ज्वाइन कर लीजिए, सुबह 9 बजे और 12 बजे क्लास होती है। लीजिए हमने आपको यहां पर, बिल्कुल मेरी क्लास डेली होती है। सही जवाब आंसर डी यहां पर बिल्कुल सही होगा। कार्बोहाइड्रेट का पाचन इंसुलिन के द्वारा किया जाता है, वसी अम्ल को बीटा ऑक्सीकरण करता है, कैरोटिन बाल के लिए जरूरी है और हिपेरिन प्रतिस्कंदी है। एग्जैक्टली करेक्ट आंसर आप सभी के द्वारा सही है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मानव शरीर के भीतर रोगों की पहचान की जाती है किसके द्वारा?
ध्यान से सुनिएगा, किसके द्वारा हम मानव शरीर के अंदर रोगों की पहचान करते हैं? कार्डियोग्राफ के द्वारा करते हैं, एंडोस्कोप के द्वारा करते हैं, जायरोस्कोप के द्वारा करते हैं या स्टेथोस्कोप के द्वारा करते हैं। अगर मैं किसी मनुष्य के शरीर के अंदर रोग की पहचान करूं तो वो मैं किस तरह से कर पाऊंगा? जल्दी बताइए, आपके हिसाब से क्या जवाब सही होगा। वेरी गुड सचिन, बिल्कुल जल्दी जल्दी आंसर दीजिए, आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए। थैंक यू अशोक जी, बिल्कुल यहां जवाब सही है और आंसर है एंडोस्कोप, ठीक है, और इसको कहते हैं एंडोस्कोपी। एक और क्वेश्चन का आंसर यहां पर आपको बताया जाता हूं। एंडोस्कोपी प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करती है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर कार्य करती है, ठीक है, इसको भी याद रखना, आपके कहीं ना कहीं किसी ना किसी एग्जाम में काम आएगा ही आएगा। चलिए, <clears throat> शारीरिक क्रियाकलापों में या व्यायाम के दौरान ऊर्जा या ग्लूकोज या ऊर्जा की खपत अत्यधिक बढ़ जाती है, इसका कारण क्या होता है? थकान हो जाना या कांपना, ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन की कमी हो जाना, ऋण हो जाना, या पेशी में शोष हो जाना, यानी मसल में कोई एंट्रोफी हो जाता है। आपके हिसाब से आंसर क्या होगा? जल्दी सोचकर बताइए, जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए। वेरी गुड, यहां पर सही आंसर दिया है दीक्षा भंडारी ने और आंसर है ऑक्सीजन की ऋण यानी ऑक्सीजन की कमी हो जाना। एग्जैक्टली बिल्कुल सही जवाब है यहां पर। जब आप लगातार एक्सरसाइज करते रहते हैं तो इसकी वजह से आपकी बॉडी में ऑक्सीजन और ग्लूकोज का आपस में इक्विलिब्रियम पोजीशन नहीं बैठ पाती और इसकी वजह से आपके बॉडी में चीजें बहुत ज्यादा थकान में आने लग जाती हैं, क्योंकि आपकी मसल्स में लैक्टिक एसिड बनने लगता है। बिल्कुल सही जवाब। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मनुष्य के शरीर में थर्मोस्टेट या ताप नियंत्रण केंद्र कौन सा होता है? पिट्यूटरी, सेरिब्रम, हाइपोथैलेमस या फेफड़े? इसका आंसर ऑलमोस्ट सभी लोगों को पता है, जल्दी से आंसर देकर बताइए क्या होगा सही जवाब।
नहीं टारगेट, बिल्कुल आपके यहां पर क्वेश्चंस मुझे दिखाई दे रहे हैं। जल्दी आंसर देकर बताइए क्या होगा आपका जवाब। एग्जैक्टली यार, correct answer hypothalamus is a right answer. अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मानव शरीर का वो कौन सा भाग है जो शरीर ताप को नियंत्रित रखने में कारगर है? हृदय, फेफड़ा, यकृत या वृक्क? हार्ट, लंग्स, लीवर या किडनी? आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए? जल्दी सोचकर बताइए आंसर। बहुत बढ़िया, सभी ने आंसर्स पहले वाला बिल्कुल सही दिया है। इस आंसर्स को बताइए आपके हिसाब से क्या होगा इसका आंसर। सोचकर आंसर दीजिए। यस एग्जैक्टली, बिल्कुल सही आंसर, और आंसर है लीवर। हाइपोथैलेमस के बाद में आपका लीवर है जो बॉडी में टेम्परेचर कंट्रोल करने का काम करता है। बिल्कुल सही जवाब। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मानव शरीर में त्वचा के नीचे पाई जाने वाली वसा का काम क्या होता है? What is the function of fat found in under the skin in human body? Preventing the body salt, शरीर के लवणों को क्षय को रोकना यानी निकलने से रोकना, शरीर की उष्मा को जाने से रोकना, हानिकारक सूक्ष्म जीव को रोकना, या उपयुक्त में से सभी। आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए? सोचकर आंसर बता दीजिए। जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए। आप सभी से छोटी सी गुजारिश है कि आप प्लीज <clears throat> जो भी क्वेश्चन का आंसर दे रहे हैं, क्वेश्चन के आगे आप उसका नंबर जरूर लिख दें, और please like and share the session. दोस्तों अभी भी बिल्कुल हमारी टेक्निकल टीम ने भी इस चीज को अभी लिखा है, please like share the videos. बिल्कुल आप सभी के आंसर्स को मैं देख रहा हूं। नहीं नहीं मेरे दोस्तों, हेलो शुभम, आंसर होगा दोस्तों यहां पर बी। अगर आपसे ये पूछा जाता कि स्किन क्या काम करती है तो आपके द्वारा कहा गया सवाल जवाब जो है वो बिल्कुल सही है कि ये सारी काम करती है, लेकिन यहां क्या पूछा है कि जो फैट पाई जाती है वो क्या काम करती है। तो दोस्तों याद रखना कि फैट का सबसे बड़ा काम होता है कि बॉडी की हीट को बाहर जाने से रोकती है। तो यहां पर जो आंसर होगा वो होगा बी। ठीक है, तो ये आपका सही आंसर है।
Thank you Gajju Sanskar ji, बहुत बहुत स्वागत है आपका यहां पर, थैंक यू सो मच। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए इनमें से कौन से खनिज का प्रयोग किया जाता है? सोडियम, सल्फर, पोटेशियम या आयरन? आपके हिसाब से क्या होगा सही जवाब? सोचकर जवाब दीजिएगा। आशीष, हीट हार्मफुल क्यों है? आपकी बॉडी का टेम्परेचर सही होना चाहिए ना। सीताराम जी, सर्दी का मौसम है, बिल्कुल आपकी बॉडी में फैट, आपने देखा है कि भालू होता है ना, अपनी बॉडी के अंदर फैट को जमा रखता है ताकि उसकी बॉडी के अंदर, उसकी बॉडी से हीट बाहर ना निकल पाए, है ना। वेरी गुड, आंसर है यहां पर पोटेशियम, बिल्कुल सही जवाब पोटेशियम, बिल्कुल सही आंसर है। हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए पोटेशियम का होना बहुत जरूरी होता है। वेरी गुड, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मनुष्य में एफ्लाटॉक्सिन खाद विषाक्तता द्वारा सामान्यतः कौन सा अंग प्रभावित होता है? हार्ट, लंग्स, किडनी या लीवर? कल ये क्वेश्चन मैंने करवाया था, इसीलिए जल्दी से आंसर देकर बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होगा। जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होगा। एग्जैक्टली, बिल्कुल सही जवाब और आंसर है लीवर। ठीक है, अगर आप बात करें एफ्लाटॉक्सिन खाद के बारे में तो ये कवक होता है और ये कवक पाया जाता है मूंगफली पर। ठीक है, मूंगफली पर पाया जाता है और कोई अगर इसको खा ले तो ये आपके लीवर को इफेक्ट करता है। एग्जैक्टली, बिल्कुल सही जवाब आप सभी के द्वारा। अगला क्वेश्चन पूछते हैं, ओजोन किस सांद्रता पर फुसफुसीय शोफ उत्पन्न कर मानव स्वास्थ्य को गंभीर रूप से प्रभावित करता है? At what concentration does the ozone severely affect human health by the causing of pulmonary edema? ठीक है, चलिए बताइए कैसे करें। 0.2 ppm, 0.3 ppm, 3.0 ppm या 9.0 ppm? What is your answer? Target नींद को भगाने के लिए इंटरेस्ट जगाना पड़ता है। अगर किसी को पल्मोनरी एडेमा के बारे में नहीं पता तो मैं बता देता हूं कि पल्मोनरी एडेमा एक ऐसी बीमारी होती है जिसमें फेफड़ों में तरल पदार्थ भर जाता है और सांस लेने में दिक्कत आती है। इस डिजीज को पल्मोनरी एडेमा कहते हैं।
प्लांट बायोलॉजी भी लगाएंगे डेफिनेटली। जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए। पार्ट पर मिलियन होता है बेटा ये पीपीएम, कंसंट्रेशन नापते हैं इसमें। नहीं, मैं बताता हूं, आंसर होगा नाइन। 9.0 पीपीएम आने के बाद में आपके लंग्स के अंदर जो है लिक्विड कंटेंट, जो फ्लूइड कंटेंट है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, निम्न में से स्वेदन किसके लिए महत्वपूर्ण होता है? Who among the following is important? शरीर की गंध निकालने के लिए, सामान्य स्वास्थ्य सुधार के लिए, त्वचा के रंध्र खोलने के लिए या शरीर के ताप को नियंत्रित करने के लिए। आपको जो पसीने आते हैं वो पसीने किसकी वजह से, आपके लिए क्या सही होता है, सोचकर आंसर दीजिए। Who among the following is important for sweating glands? Very good evening Vaibhavi Param ji, बहुत बहुत स्वागत है, आपकी पहली क्लास है तो। एग्जैक्टली, बिल्कुल सही जवाब, और जवाब होगा शरीर के तापमान को नियंत्रित करने के लिए। ठीक है, तो जो आपको पसीने आते हैं वो आपकी बॉडी टेम्परेचर को क्या करते हैं, सही कर देते हैं। ठीक है, चलिए अगला, अगर आपसे पूछा जाए स्टेपेज के बारे में तो आपके हिसाब से स्टेपेज क्या होता है? एक टिश्यू है, एक साइंटिस्ट है, एक बोन है या एक एनिमल है? जल्दी सोचकर बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए। गगन माथुर, आपका बहुत बहुत स्वागत है यहां पे। बिल्कुल नीलांबर, बिल्कुल आनंद कुमार, अरे हां बिल्कुल, एक बोन है, कहां पाई जाती है? कान में पाई जाती है, कर्ण अस्थि होती है। ठीक है, कान में पाई जाने वाली अस्थि होती है। बिल्कुल सही जवाब स्टेपेज। आप सभी को पता है सबसे छोटी हड्डी, हड्डी जो होती है कान की हड्डी होती है, स्टेपेज होती है। वेरी गुड। अगला क्वेश्चन देखिए, सोते समय तीव्र प्रकाश अवांछनीय होता है। The strong light is undesirable while sleeping. तीव्र प्रकाश में शरीर में मेलाटोनिन हार्मोन का उत्पादन अधिक होता है। एक हार्मोन होता है मेलाटोनिन हार्मोन। अब आपसे यह पूछना चाहता हूं कि दोनों में से कौन सा सही है।
ए और आर दोनों सही हैं और ए आर का सही स्पष्टीकरण है, दोनों सही है लेकिन स्पष्ट नहीं कर पाता। ए सही है, आर गलत है और ए गलत, ए और ए गलत है और आर सही है। आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए? ठीक है, ये फॉल्स है। ठीक है, शायद आपको दिखाई दे रहा होगा, अगर दिखाई ना दे तो आप जल्दी से बता देना। चलिए मैं बता देता हूं, आंसर होगा सी। सोते समय आप तेज लाइट को नहीं देख सकते, अनडिजायरेबल होता है, आपको ढंग से नींद नहीं आएगी, लेकिन इसका कोई लेना देना नहीं है। आंसर सी यहां पर करेक्ट होगा। ठीक है, आंसर सी करेक्ट है यहां पर। अगला, मानव नेत्र का वो भाग जिनमें रक्त वाहिकाएं उपस्थित नहीं रहती हैं, आपके हिसाब से क्या होगा? The part of human eye in which blood vessels are not present, cornea, retina, choroid या प्यूपिल। आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए? अशोक कुमार मीणा, बहुत बहुत स्वागत आपका। आरती पांडे, अब तो दिखाई दे रहा होगा। एग्जैक्टली सही जवाब और आंसर है कॉर्निया, क्योंकि कॉर्निया एक पारदर्शी झिल्ली होती है। कॉर्निया एक पारदर्शी झिल्ली होती है। ठीक है, हेलो रिमा, वेरी गुड। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जब आंख में धूल जाती है तो कौन सा अंग सूजकर गुलाबी हो जाता है? कॉर्निया, ब्लड प्लेट, कंजक्टिवा जिसे नेत्र श्लेष्मा कहते हैं, या फिर दृढ़ पटल जिसको हार्ड प्लेट के नाम से जाना जाता है। जल्दी बताइए, आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए? कोई बात नहीं सीताराम जी, राहुल चौधरी जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
बिल्कुल सही जवाब, आंसर है नेत्र श्लेष्मा। और आंखों में आने वाली सूजन कंजक्टिवाइटिस भी कहलाती है। बिल्कुल यहां पर सही जवाब आप सभी के द्वारा, ठीक है, वेरी गुड। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मानव भ्रूण का हृदय कब स्पंदन करने लगता है? एक बच्चा जब मां के गर्भ में होता है ना, जब वो फीटस होता है, जब वो गर्भ में रहता है, तो बताइए कितने सप्ताह के बाद में उसका दिल धड़कने लग जाता है? जल्दी आंसर देके बताइए, आपके हिसाब से जवाब क्या होना चाहिए, जल्दी बताइए। ठीक है नीलांबर जी, बिल्कुल, हाँ बिल्कुल अमरेश, ब्लॉक करवाते हैं इनको। जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए। बिल्कुल मैं देता हूं आंसर, आंसर है चौथे हफ्ते में, ठीक है। तो अपने चौथे हफ्ते में नहीं, चौथे हफ्ते के अंदर मानव भ्रूण का हृदय क्या होता है, दिल धड़कने लग जाता है, ठीक है। यस यस, बिल्कुल बिल्कुल, आंसर होगा यहां पर सी। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मानव शरीर में अधिकतम मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा होता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है, सोचकर जवाब दीजिएगा। लोहा, सोडियम, फास्फोरस या कैल्शियम? कोई बात नहीं आशीष,
बट आपका फ़ोन भाई के पास था, मुझे याद है।
<clears throat> जल्दी बताइए आपके हिसाब से कौन सा तत्व पाया जाता है सबसे ज्यादा? वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब, और आंसर होगा calcium. Exactly correct answer. Calcium सबसे ज्यादा ह्यूमन बॉडी में पाया जाने वाला तत्व होता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हमारे शरीर का सबसे ज्यादा जो वेट है वो किसकी वजह से है? अस्थियों की वजह से है, शारीरिक अंगों की वजह से है, त्वचा की वजह से है, या मांसपेशियों की वजह से है, या जल की वजह से है? आपके हिसाब से क्या आंसर होना चाहिए? सोचकर जवाब दीजिएगा, सोचकर जवाब दीजिए, आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए।
एग्जैक्टली करेक्ट आंसर है, बिल्कुल सही आंसर है। पानी का भार सबसे ज्यादा होता है, अप्रोक्सीमेट 70% पानी आपकी बॉडी के अंदर पाया जाता है। तो पूरी आपकी बॉडी का कितना परसेंटेज? अप्रोक्सीमेट 70% पानी होता है। बिल्कुल सही जवाब आपके द्वारा यहां पर एग्जैक्टली। अगला, आपके हिसाब से टीकाकरण क्या चीज होती है? शरीर में ऐसे पदार्थ को इंजेक्ट करना जो कि प्रतिरक्षी उत्पन्न करने के लिए उत्पीड़ित करते हैं, या शरीर में ऐसे पदार्थ को इंजेक्ट करना जो कि प्रतिजन उत्पन्न करने के लिए उद्दीपित करते हैं। किसी रोग को मुक्त करने के लिए एक क्लोनी प्रतिरक्षियों का उपयोग करना या मुक्त करने के लिए प्रतिजैविक का उपयोग करना। आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए, सोचकर जवाब दीजिए। हिंदी और इंग्लिश दोनों में मौजूद है, इसीलिए जल्दी से आंसर देकर बता दीजिए आपका जवाब क्या होने वाला है। जानवी, क्योंकि 70% जो वेट है, परसेंटेज है, वो वाटर का होता है आपकी बॉडी में। बिल्कुल आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए? आ, दोस्तों छोटी सी गुजारिश, प्लीज लाइक द सेशन. चलिए मैं बताता हूं, आंसर होगा इसका ए, ऐसे पदार्थ को इंजेक्ट करना जो बॉडी के अंदर एंटीबॉडी का निर्माण करते हैं। एग्जैक्टली करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जब कोई धूम्रपान करता है तो शरीर में ऑक्सीजन की कमी उत्पन्न होती है, क्योंकि इससे सल्फर डाइऑक्साइड का स्तर बढ़ता है, ऑक्सीजन का अंश घटता है, कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड के अंश बढ़ते हैं, या केवल कार्बन मोनोऑक्साइड के अंश में बढ़ोतरी होती है। आपके हिसाब से स्मोकिंग करने वाले के ब्लड में क्या मौजूद हो जाता है? जल्दी जवाब देकर बताइए, जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए। इसके दो आंसर सही है, एक तो अंश भी घटता है और कार्बन डाई कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बो कार्बन मोनोऑक्साइड जो है, इन दोनों के अंश जो है वो बढ़ने लग जाते हैं। तो जब कोई सिगरेट या बीड़ी पीता है, सिगरेट या बीड़ी पीता है तो डेफिनेटली क्या होता है, हेलो केशव, उसकी बॉडी में कार्बन मोनोऑक्साइड की मात्रा जाती है और कार्बन डाइऑक्साइड भी बढ़ने लग जाता है, इस वजह से ऑक्सीजन का अंश घट जाता है। हेलो सोनम, बिल्कुल आपका बहुत बहुत स्वागत। आप सभी को जैसा कि पता है कि 9 बजे क्लास होती है, बिल्कुल टाइम को नोट कर लीजिए, 9 बजे मंडे टू फ्राइडे।
मंडे टू फ्राइडे रात को 9 बजे हम आपसे यहीं पर मुलाकात करते रहेंगे। अगला क्वेश्चन, ऊंचे पर्वतीय क्षेत्रों में नाक से खून क्यों निकलता है? बाहरी दबाव की तुलना में केशिकाओं में रक्त का दबाव अधिक हो जाता है, मैदान की तुलना में अधिक ऊंचाई वाले स्थलों में दबाव अधिक होता है, अधिक ऊंचे स्थल पर किसी व्यक्ति का रक्तचाप बढ़ जाता है या वहां रक्तचाप घटता बढ़ता रहता है, अतः तीव्र गति से कम हो जाता है। Janvi Gautam, really very sorry, 11 बजे तक नहीं पढ़ा सकता। गगन माथुर, तुक्का मत लगाइए, पढ़ लीजिए, बहुत सही रहेगा। बिल्कुल आप सभी के आंसर्स को मैं चेक कर रहा हूं, देख रहा हूं। चलिए बहुत बढ़िया, थैंक यू अशोक। बिल्कुल मैं आपके मिठाई का इंतजार करूंगा। यहां पर अगर देखा जाए तो आंसर ए बिल्कुल सही है, बाहरी दबाव की तुलना में केशिकाओं में रक्त दाब अधिक हो जाता है और इसकी वजह से नाक से ब्लीडिंग होने लगती है। वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब, क्योंकि जैसे जैसे आप ऊंचाई की तरफ जाते हैं वहां पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर घटने लग जाता है और टेम्परेचर भी घटता है, ताप और दाब दोनों में कमी आती है। ठीक है, एंटीबॉडीज और एंटीजन में फर्क क्या होता है? अगर हम बात करें एंटीजन के बारे में तो एंटीजन कोई भी एक्सटर्नल पार्टिकल होते हैं जो आपकी बॉडी के लिए हानिकारक होते हैं, और एंटीबॉडी वो आपकी इम्यूनोग्लोबिन प्रोटीन होती है जो आपके शरीर को बचाने में सहायक होती है। इसीलिए एंटीजन और एंटीबॉडी दोनों एक दूसरे के अपोजिट काम करते हैं। अगला, हृदय वाहिका रोग और अति रक्त दाब के खतरे का सामना कर रहे व्यक्तियों के संदर्भ में कौन सा एक अच्छा कोलेस्ट्रॉल माना जाता है? अभी आपको कुछ देर पहले मैंने अच्छा कोलेस्ट्रॉल और बुरे कोलेस्ट्रॉल के बारे में बताया था, आंसर देकर बताइए क्या होगा आपका सही जवाब। एचडीएल, एलडीएल, ट्राइग्लिसराइड या वसी अम्ल, आपके हिसाब से आंसर क्या होगा? बिल्कुल विनोद जी, मैं खाना खाकर आपको पढ़ाने लगा था। जानवी गौतम जी, 10 बजे क्लास होती है एक और टीचर्स की।
एग्जैक्टली बिल्कुल सही आंसर आप सभी के द्वारा। आंसर है एचडीएल। नहीं नहीं, मैं खाना खाकर आता हूं। <laughs> चलिए चलिए, आंसर होगा एचडीएल, हाई डेंसिटी लिपोप्रोटीन कहते हैं इसको, और ये आपके लिए गुड कोलेस्ट्रॉल माना जाता है। ठीक है भाई, तो क्या है ये? गुड कोलेस्ट्रॉल है। वेरी गुड। अगले प्रोटीन की ओर बढ़ते हैं। पादपों में और प्राणियों में प्रवर्धन के लिए जनन द्रव यानी जर्म प्लाज्म की आवश्यकता होती है। आपके हिसाब से ये जनन द्रव होता क्या है? कोई आनुवांशिक संसाधन है, प्रजनन के लिए बीज या जंतु है, अंडे और शुक्राणु का आधान है, या किसी जनन कोशिका का निर्धारण जोन है। ठीक है, बिल्कुल आप दोनों ही चीजों को देख लीजिए। The genetic resources, seed animal for the breeding, egg sperm infusion and determination of germ cell. आपके हिसाब से कौन सा सही होगा? जल्दी आंसर देकर बताइए क्या आंसर आपका सही होगा। आरती पांडे, आ, आपने कौन सा आंसर दिया है मुझे ध्यान नहीं है, अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो बिल्कुल पूछ सकती है बेटा। चलिए मैं बताता हूं, आंसर होगा यहां पर बी, वन टू थ्री, तीनों ही चीजें बिल्कुल सही है। एग्जैक्टली करेक्ट आंसर आप सभी के द्वारा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। एक वयस्क मानव में तात्विक संयोजन द्रव्यमान के अनुसार किस प्रकार होता है? How is the elemental composition of an adult human body according to the mass? ठीक है, carbon, oxygen, hydrogen, nitrogen, oxygen, carbon, hydrogen, nitrogen, nitrogen, carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, carbon, oxygen और हाइड्रोजन। आपके हिसाब से आंसर क्या होगा? अनिल कुमार, प्रिया गुजर को छोड़िए और इसका जवाब दीजिए।
जेनेटिक फादर मेंडल। चलिए इसका आंसर मैं बता देता हूं, आंसर होगा बी, ऑक्सीजन, कार्बन, हाइड्रोजन और nitrogen. Very good Amresh, very well done Sitaram, Manisha, Mayank, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही आंसर दिया। घासीराम जी बिल्कुल सही आंसर, एग्जैक्टली करेक्ट आंसर दिया यहां पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। मानव शरीर में जल का अवशोषण कहां होता है? वृक्क में वृक्क की नलिकाओं के अंदर होता है, यकृत में यकृतीय कोशिकाओं के अंदर होता है, कोलान के अंदर होता है या अग्नाशय वाहिनी में होता है? आपके हिसाब से कहां पर जल का अवशोषण होता है, सोचकर बताइए। 33 का आंसर देकर बताइए क्या होगा आपका सही जवाब। कोई बात नहीं आरती, आज गलत होगा कल सही होगा डेफिनेटली। चलिए मैं आंसर बता देता हूं, आंसर है बी, वृक्क की नलिकाओं में होता है और कोलान के अंदर होता है। जब आप पानी पीते हैं तो आपकी बड़ी आंत आपके पानी को अवशोषित कर लेती है और आपकी किडनी के अंदर जो रेनल ट्यूब्स होती हैं वो भी पानी का अवशोषण करती हैं। बिल्कुल सही आंसर है यहां पर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रतिजैविकों के बारे में निम्नलिखित कथन पर विचार कीजिए। Consider the following statement about antibiotics. उन्हें रोग पैदा करने वाले बैक्टीरिया को नष्ट करने के लिए प्रयोग में लाया जाता है। उन्हें शरीर के अंदर सूक्ष्म जीवों को लड़ने के लिए चर्म पर, चर्म पर लगाया जाता है, निगला जाता है या इंजेक्ट किया जाता है। वह रोग पैदा करने वाले विषाणुओं के खिलाफ प्रभावी होते हैं। जब सबसे पहले आविष्कार किया जाने वाला प्रतिजैविक टेट्रासाइक्लिन था। आपके हिसाब से आंसर क्या होगा, जल्दी बताइए। प्रेम प्रतीक, अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो wifistudy ऐप डाउनलोड कीजिए और वहां से पीडीएफ ले लीजिए।
बेटा बेटा मेरा मेरा बेटा बेटा
सीताराम जी क्लास 10 बजे तक चलेगी, बिल्कुल। 33 को रिव्यू करें। रिव्यू यही है कि आपकी जो रेनल ट्यूब्स हैं वो भी आपके पानी को एब्जॉर्ब करती हैं और आपकी आंत, बड़ी आंत भी पानी को एब्जॉर्ब करती है। चलिए अगर हम यहां पर देखें तो पहला और दूसरा बिल्कुल सही है, पहला और दूसरा बिल्कुल सही है यहां पर अगर देखा जाए तो बिल्कुल एकदम सही आंसर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जब हम अपनी पसंद का कुछ खाते हैं तो हमारे मुंह में पानी आ जाता है। यह वास्तव में पानी नहीं होता, एक तरल होता है जो कि कहां से निकलता है? आपकी नाक की ग्रंथि से निकलता है या आपके इलेप्टिकल यानी अंडाकार उपकला से स्रावित होता है, लार ग्रंथि से निकलता है या फिर आपके जिवा से यानी जीभ से निकलता है। ये जिला नहीं है, ये जिवा है, यानी आपकी टंग से निकलता है। आपके हिसाब से आंसर क्या होगा, सोचकर बताइए। कविता विष्णोई आपको दिखाई नहीं दे रहा है ये वाला? प्लीज आप मुझे बता दिया करो अगर आपको कोई क्वेश्चन या कोई भी ऑप्शन दिखाई नहीं दे रहे हैं तो मैं बिल्कुल जूम कर दूंगा। एग्जैक्टली आंसर होगा सी, लार ग्रंथि से निकलने वाला लार होती है। बिल्कुल सही जवाब। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस अंग द्वारा इंसुलिन हार्मोन स्रावित होता है? Insulin hormone is secrete by which of the following organ? गुर्दा, हृदय, यकृत, अग्नाशय। किडनी, हार्ट, लीवर, पेनक्रियास। जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए। बिल्कुल सही जवाब और आंसर होगा यहां पर अग्नाशय। वेरी गुड, बिल्कुल सही जवाब। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी अंतर्स्रावी ग्रंथि आकस्मिक घरा से निपटने के लिए हार्मोन उत्पन्न करती है? एक्सीडेंटल पैसेज को बचाने के लिए कौन करती है? थायराइड, पेनक्रियाज, एड्रिनल कॉर्टेक्स या एड्रिनल मेडुला। सोच समझकर आंसर दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से जल्दी आंसर देकर बताइए आपके द्वारा जवाब क्या होगा। सोच समझ के आंसर देना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा हुआ है।
बिल्कुल सही जवाब दिया है सौगता ने, बिल्कुल सही जवाब। आंसर है एडनल मेडुला, और इस एडनल मेडुला को कहते हैं adrenaline hormone. Adrenaline hormone, exactly correct answer दिया है, बिल्कुल सही जवाब। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम है जो दूध के पाचन में सहयोगी है? पेप्सिन, रेनिन, ट्राइप्सिन या लाइपेज? जल्दी बताइए आपके हिसाब से क्या होगा सही आंसर। बिल्कुल यहां पर आपके द्वारा जवाब सही है और जवाब है rennin enzyme. Rennin enzyme stomach के अंदर पाया जाता है और क्या करता है? दूध को दही में बदलता है, दूध को दही में परिवर्तित करता है। अगला सवाल, रेनिन एंजाइम के द्वारा पाचन होता है किसका? मिल्क प्रोटीन का, कार्बोहाइड्रेट का, लिपिड का या प्रोटीन का? जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए।
नहीं कल की जैसे कार सब कुछ बिगड़ के आ गई।
एग्जैक्टली, बिल्कुल सही जवाब, आंसर है मिल्क प्रोटीन। बिल्कुल सही जवाब, अभी अभी हम लोगों ने पढ़ा था मिल्क प्रोटीन का पाचन करता है, बिल्कुल सही जवाब। इंडोल एसिटिक एसिड क्या होता है? एक एंजाइम होता है, एक कवकनाशक होता है, एक अमीनो एसिड होता है या एक ऑक्सिन होता है। सोचकर आंसर दीजिए। लास्ट क्वेश्चन आपका, जल्दी बताइए आपके हिसाब से आंसर क्या होना चाहिए। इंडोल एसिटिक एसिड क्या काम करता है? इसको आई ए ए भी कहते हैं, अगर आपको याद हो तो। बस जी दिनेश, क्लास खत्म होने वाली है। चलिए मैं इसका आंसर दे देता हूं। आंसर होता है ऑक्सिन।
एक तरह का ऑक्सिन होता है और पादप हार्मोन है, ठीक है। चलिए बिल्कुल यहां पर जो आंसर होगा वो यही होगा। चलिए तो आज हम यहीं पर इस पारी को समाप्त करते हैं। Thank you so much. सुबह में, आ, सुबह मेरी क्लास होती है 9 ए एम Unacademy पर, तो जिन लोगों ने मुझे फॉलो नहीं किया है मेरी फ्री क्लास के लिए मुझे फॉलो कर लेना। और रात को 9 बजे मैं आपको यहीं मिलूंगा wifistudy 2.0 पर, और लेकर आएंगे कोई अच्छे अच्छे क्वेश्चन और करेंगे बहुत सारी बातें आप सभी से, और सभी से मिलकर सच में बहुत अच्छा लगा। So thank you so much. Please जाते जाते लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much, take care, bye bye.